निर्माण कारे में लगने वाली समागरी सर्या और सिमेंट के दाम अब कब होने लगे हैं? कोईले के कमी के चलते सर्या और सिमेंट के दाम जो आस्मान पर पहुंच गया थे वे अब डिमाड ना होने के कारण लगातार कम हो रहे हैं सर्या की कीमा जहां लगबग 75-80,000 रुपए टन से कम होकर 65-70,000 तक पहुंच गई तो वहीं सिमेंट के दाम भी 350 रुपए से कम होकर लगबग 300 रुपए तक पहुंच गए दरसल दोनों समागरी के दाम उचाय पर पहुंचने के कारण लोगों ने निर्माड कारे से तौबा कर लिया था लोगों ने अपने घर के निर्माड कारे आगे बढ़ा दिये थे या फिर रोग दिये थे सरकारी निर्माड कारियों का भी ये हाल था रेट अधिक होने के कारण ठेकेदारों ने काम बंद कर दिया जिसके कारण डिमांड में भारी कमी आ गए और कमपनियों को दाम गिराने पड़े मई में जहां सीमेंट 400 रुपए प्रती बैग पहुच गया था तो वहीं अब 385 से 390 रुपए प्रती बैग मिल रहा है वहीं सर्या यानि की 6डभी 75 रुपए प्रती कीलो की जगह अब 60 रुपए प्रती कीलो मिल रहा है इस तरह सीमेंट 10 से 15 रुपए प्रती बैग सस्ता हुआ है जबकि सर्या की कीमत में 15 रुपए प्रती कीलो की कमी आई है इसके कारण मकान बनवा रहे लोगों को कुछ राहत मिली है। जानकारों की माने तो बारिश में निर्मान कारियों में कमी के कारण आने वाले दिनों में कीमतों में और भी कमी हो सकती है। मार्च में लोकल ब्राण सरिया 55 रुपे किलो किदर से मिल रहा था। अपरेल में इसकी खीमत 70 रुपे तक हो गई थी। मई में ये 75 रुपे किलो तक भी का, अब इसकी खीमत 60 रुपे है।